दोस्तों, त्योहारों में बहुत सारी मिठाइयाँ फेमस होती हैं। अलग अलग त्योहारों में अलग अलग तरह की मिठाइयाँ फेमस होती हैं। ऐसे ही एक पंजाब में त्यौहार होता है लोहड़ी। तो लोहड़ी फेस्टिवल जब मनाया जाता है तो उसमें ये वाली मिठाई बहुत ज़्यादा फेमस है, तिल बुग्गा नाम है इसका। तो तिल बुग्गा मिठाई ज़्यादातर ये तिल से बनी होती है, तो ये मिठाई बहुत ज़्यादा फेमस है और इस मिठाई की रेसिपी हम इस वीडियो में बनाने वाले हैं, जो कि आप घर में आसानी से बना सको।
अगर आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आती हैं और हलवाई वाली वीडियोस आप देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन दिया हुआ है सब्सक्राइब का, सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है उसको भी जरूर दबा लेना, ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस डेली मिलती रहे।
तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें एक पैन में तिल चाहिए, थोड़ा ज़्यादा तिल चाहिए। मैंने यहाँ पे एक कप भर के तिल लिया है, करीब ये 200 ग्राम है। अब 200 ग्राम तिल को एक पैन में हमने डाला है और इसे हमें थोड़ा सा रोस्ट करना है, थोड़ा सा भुनना है, हल्का सा इसे ब्राउन करना है, मतलब हल्का सा कलर चेंज हो जाए बस। उसके बाद हमें यहाँ पे 2-3 मिनट ही ऐसे लो फ्लेम पे इसे भुनना है, बहुत ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा कलर चेंज करना है बस। उसके बाद इसे हमें पीसना है। तो यहाँ पे हमने इसको थोड़ा सा भून लिया है, हल्का सा जो कलर है वो चेंज हो गया है। करीब 2-3 मिनट मैंने इसको भूना और ये बिल्कुल अच्छे से भून चुका है। गैस को कर देते हैं बंद और एक मिक्सर वाले जार में हम इसे डालेंगे और इसे थोड़ा सा दरदरा पीसेंगे। बहुत ज़्यादा इसे फाइन पीसने की ज़रूरत नहीं है, हमें थोड़ा सा दरदरा करना है इसे। और हाँ, थोड़ा सा 2-3 टेबल स्पून के करीब तिल इसमें से बचा लेना, ताकि बाद में वो काम आएगा ऊपर से डिज़ाइन थोड़ा कोट करने में, ऊपर से थोड़ा गार्निश करने में। उसके बाद ये देखिए मिक्सी में पीसने के बाद ये बिल्कुल रेडी है, दरदरा पीस लिया है हमने और ये बिल्कुल परफेक्टली पीस गया है। तो हमें ज़्यादा फाइन नहीं, बस दरदरा रखना है। अब एक पैन दूसरा लेना है, कढ़ाई ले या फिर पैन ले, जो मर्जी ले सकते हैं। इसमें हमें आधा कप डालना है दूध। दूध आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे हम बना रहे हैं मिल्क पाउडर से। बहुत सारे लोगों के घर में दूध नहीं होता तो इसीलिए मैंने मिल्क पाउडर का यूज़ किया है। मिल्क पाउडर एक कप डाला है और एक चौथाई कप डाला है चीनी। एक चौथाई का मतलब 50 से 60 ग्राम चीनी आप इसके अंदर डाल सकते हो। और ये 200 ग्राम मिल्क पाउडर है, 200 ग्राम मिल्क पाउडर है, 100 एम एल दूध था। तो दोनों को अच्छे से तीनों को मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हमें इस गैस को ऑन करना है और धीरे धीरे करके इसे पकाना शुरू करना है। तो गैस को लो फ्लेम पे रखा है, मतलब गैस हमें हाई फ्लेम पे नहीं चाहिए, न तो ये नीचे चिपक के जल भी सकता है। जब तक ये बिल्कुल अच्छे से टाइट मावा जैसा ना बन जाए तब तक आप इसे लो फ्लेम पे धीरे धीरे करके पकाएं। करीब 4 से 5 मिनट का टाइम लगेगा और ये बिल्कुल इस तरह से एकदम मावा वाला टेक्सचर इसके अंदर आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से जब ये ऐसा बन जाए तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है। अभी तो ये मावा सॉफ्ट है, लेकिन हम इसके अंदर तिल भी डालेंगे ना तो ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। उससे पहले एक चम्मच हमने इसमें घी डाल दिया है और घी को अच्छे से मिक्स करना है। घी मैंने इसलिए डाला ताकि हमारा जो ये तिल पुग्गा है ये बिल्कुल सॉफ्ट रहे, परफेक्ट रहे और थोड़ा सा टेस्ट बढ़ जाए, इसीलिए इसके अंदर घी डाला है। एक चम्मच या डेढ़ चम्मच आप इसके अंदर देसी घी डाल सकते हैं। उसके बाद जो तिल हमने पीस के रखा है वो हम डाल देंगे इसमें।
करीब हमने डेढ़ सौ ग्राम से ज़्यादा तिल पीस लिया है, थोड़ा सा हमने तिल बचा लिया है ऊपर से थोड़ा गार्निश करने के लिए। तो ये अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करना है, करीब मिक्स करने के दो तीन मिनट पकाना है इसे। स्टार्टिंग से एंड तक जो गैस का फ्लेम हो वो बिल्कुल लो पे ही रखना, क्योंकि हमें हाई फ्लेम की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। और जब ये बिल्कुल ऐसे मिक्स हो जाए, एकदम डो जैसा बन जाए, तब गैस को कर देना है बंद और एक थाली में निकालना है, थोड़ा सा इसको ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद हमें इसे छोटे छोटे जो साइज़ में है इसे लेके आना है, पीसेस बनाने हैं। तो इस तरह का मोल्ड आता है, मार्केट में मिल जाता है ये वाला। तो इससे आप बना सकते हो या फिर आप इसे हाथ से ही शेप दे सकते हो, जैसा भी शेप इसे आप देना चाहे। वैसे तो हलवाई के पास ऐसे बहुत सारे सांचे होते हैं, तो वो सांचों के थ्रू ये सारी चीज़ें मिठाइयाँ बनाते हैं। आप अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई रिंग कटर वगैरह का यूज़ कर सकते हो, कुछ भी आप यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से आपने शेप दे देना है। ये देखिए बिल्कुल ईजिली, बिल्कुल परफेक्ट। ये देखिए अब इसके ऊपर हमें क्या करना है, इसे ऐसे ही पहले तो सारे बना लेने, उसके बाद जो हमने तिल बचा के रखा है ना, वो तिल एक प्लेट में डालना है और इसे तिल से कोट करना है। उसके बाद ड्राई फ्रूट वगैरह भी आप इसके ऊपर लगा सकते हो। आप चाहो तो ड्राई फ्रूट कुछ इसके अंदर पीस के भी डाल सकते हो। मैंने सिर्फ तिल का यूज़ किया है, तिल और मावा का, बस इससे ज़्यादा चीज़ें नहीं। तिल ऊपर से भी लगा दिया ताकि लगे कि हाँ तिल पुग गई है। तो सभी हमें ऐसे तिल से कोट कर लेना है। उसके बाद कुछ ड्राई फ्रूट वगैरह हो तो वो काट के आप इसके ऊपर ऐसे, जैसे मैं एक एक पीस ऐसे बादाम इसके ऊपर लगा रहा हूँ, आप चाहो तो कटे हुए पिस्ता बादाम, काजू या फिर जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट हो वो आप लगा सकते हो, ऑप्शनल है। और ये बहुत सॉफ्ट है, बहुत परफेक्ट है और बहुत इंस्टेंट बनने वाली चीज़ है। यही सेम चीज़ आप मावा से बना सकते हो। मैंने तो यहाँ पे मिल्क पाउडर से बनाया है। अगर आपको मावा से भी बनी देखना है तो आप मेरे चैनल पर जाइए, ऑलरेडी वहाँ पर अपलोड है, तो आप वहाँ से देख सकते हो। तो बहुत सारी recipes ऑलरेडी अपलोड है जो स्पेशली फेस्टिवल्स में बनाए जाते हैं, वो सारी रेसिपी आपको मिल जाएगी। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारी रेसिपी बिल्कुल बन के रेडी है। सब्सक्राइब करें चैनल को अगर ऐसी वीडियो आपको और भी पसंद है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट।